दोस्तों आप सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो को प्ले किए हो, इस वीडियो को मिस मत करना अगर आप सभी एक व्हाट्सएप यूजर हो तो। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि कैसे आप अपने व्हाट्सएप के अंदर किसी भी चैट को बिना किसी एप्लीकेशन के कैसे हाइड कर सकते हो। ये चीज अब आपके व्हाट्सएप के अंदर पॉसिबल हो चुका है। अब आपके पास कोई भी एंड्रॉयड फोन हो, आप अपने व्हाट्सएप के अंदर किसी भी चैट को हाइड कर सकते हो। लेकिन कैसे करना है उससे पहले तो यार इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को अभी तक ऑन नहीं किए हो तो जल्दी से इसे भी ऑन कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको जल्दी कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगा। किसी भी चैट को हाइड करने के लिए आपको एक सेटिंग अपने एंड्रॉयड के व्हाट्सएप के अंदर ऑन करना होगा। वो सेटिंग आपको कहाँ मिलेगा, कहाँ से ऑन करना है, तो सबसे पहले आप डिसाइड कर लो कि किस चैट को आप हाइड करना चाहते हो। तो मुझे इसी चैट को हाइड करना है, जो पुरानी जीएफ लिखा हुआ है इसी चैट को मुझे हाइड करना है। तो कैसे करूंगा, सबसे पहले आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब इसके नाम के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पे आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैट लॉक का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। देखो यहां पे आप सभी ध्यान से पढ़ना, यहां पे लिखा हुआ है keep this chat locked and hidden. जब आप इस चैट को लॉक करोगे तो आपका ये चैट लॉक के साथ साथ हाइड भी हो जाएगा। लेकिन कैसे, यहां पे आपको एक सेटिंग दिख रहा होगा, इसी को आपको ऑन करना है, ओके पे क्लिक करना है। अब आपको यहां पे अपना फिंगरप्रिंट लगाना है। यहां पे आपको स्क्रीन ब्लैक आ रहा होगा तो मैं यहां पे फिंगरप्रिंट लगा देता हूं। देख सकते हैं कि मेरा चैट लॉक हो चुका है। ये कह रहा है कि क्लिक ऑन व्यू और आप अपने चैट को देख सकते हो। तो यहाँ पे व्यू पे मैंने क्लिक किया, ये देखो लॉकेड चैट आ चुका है। तो अब यहीं से आप अपने चैट को पढ़ सकते हो। देखो यहाँ पे आप अपने चैट को अब पढ़ सकते हो। तो ये मैं बैक किया तो देख सकते हैं कि जो मेरा यहाँ पे फ्रंट पे था पुरानी जीएफ वाला चैट, वो अब नहीं मिल रहा है। कैसे मिलेगा, तो ये देखो मैंने व्हाट्सएप को मान लो क्लोज कर दिया, क्लोज कर दिया, फिर मैंने ओपन किया तो देखो अब भी आपका वो चैट नहीं दिख रहा है। कैसे दिखेगा हाइड चैट? हाइड चैट को देखने के लिए आपको अपने स्क्रीन को थोड़ा सा नीचे करना होगा, तो एक नया ऑप्शन आएगा लॉकेड चैट, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट लगाना है, तब जाकर ये खुलेगा। तो देखो जैसे ही हमने फिंगरप्रिंट लगाया ताला खुल गया और यहाँ पे ये चैट आ चुका है। तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए, अब आपका ये चैट आ चुका है। देखो मैसेज भेज दिया, मैसेज चला गया, बैक करो, फिर आपका यहाँ से हाइड हो गया। इस फीचर के अंदर अभी एक कमी है, अगर कोई आपके चैट को यहाँ से सर्च करेगा तो वो आ जाता है। देखो यहाँ पे मैंने सर्च पे क्लिक किया, अब मैंने यहाँ पे जीएफ लिखा तो देखो यहाँ पे आ गया, लेकिन पुराना मैसेज आपका यहाँ पे दिखेगा नहीं। जैसे कि इसका पुराना मैसेज दिख रहा है ना, वैसे आपका यहाँ पे पुराना मैसेज दिखेगा नहीं। लेकिन ये चैट आपका हाइड है और लॉक भी है। जब इस पे क्लिक करेगा तो जब तक आपका फिंगरप्रिंट नहीं लगेगा तब तक ये चैट खुलेगा नहीं। अगर यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट लगाऊंगा तभी ये खुलेगा, नहीं लगाऊंगा तो ये नहीं खुलेगा। तो ये देखो मैंने सर्च किया, आ गया। जैसे ही क्लिक करूंगा तो फिंगरप्रिंट मांग रहा है, नहीं दूंगा तो ये खुलेगा ही नहीं। जैसे ही क्लिक करूंगा फिंगरप्रिंट, हो सकता है कि आपको स्क्रीन ब्लैक दिख रहा होगा, मैंने फिंगरप्रिंट लगाया, ये चैट खुल गया। कोई अगर इसके नाम के ऊपर भी क्लिक करेगा तब भी नहीं खुलेगा। तो देखो यहाँ पे लॉकेड है, पूरा लॉकेड है, जब तक नहीं लगाओगे तब तक नहीं खुलेगा। लगाया, खुल गया। तो देखा आप सभी ने कैसे आप अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर अपने चैट को हाइड कर सकते हैं। मुझे अब इस अमर वाले चैट को हाइड करना है, तो कैसे करना होगा, इसके ऊपर हमने क्लिक किया। अब यहाँ पे आपको उसके नाम के ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा चैट लॉक का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इस चीज़ को इनेबल कर देना है। अब यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट लगाना है और ये आपका हाइड हो चुका है। तो यहाँ पे बैक कीजिए, बैक कीजिए और यहाँ से ये गायब, यानी कि ये चैट आपका हाइड हो गया। कहाँ दिखेगा? लॉकेट चैट में। नहीं दिख रहा है लॉकेट चैट तो थोड़ा सा स्वाइप डाउन करना, देखो ये क्लोज कर दिया, ओपन किया, देखो नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा स्वाइप डाउन करो दिख जाएगा। इस पर क्लिक करो, फिंगरप्रिंट लगाओ, खुल गया और यहाँ पे आपका ये चैट आ चुका है। तो इस तरीके से आप अपने चैट को हाइड कर सकते हो। अब इन्हें अनहाइड कैसे करोगे? अनहाइड करने के लिए सिंपली उसके ऊपर क्लिक करो, फिर उसके नाम के ऊपर क्लिक करो, थोड़ा सा नीचे आओ, यहाँ पे देखो चैट लॉक ऑन है, इसके ऊपर क्लिक करो और यहाँ पे देखो इसको बंद कर दो, फिंगरप्रिंट लगाओ और ये अनहाइड हो चुका है। तो यहाँ पे देखो बैक किया हमने, बैक किया, ये देखो आपका चैट आ चुका है। फिर दूसरा चैट अनहाइड करना होगा तो बस फिंगरप्रिंट लगाओ और यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करो, फिर नाम के ऊपर क्लिक करो, थोड़ा सा नीचे आओ, चैट लॉक को बंद कर दो, फिंगरप्रिंट लगाओ, काम हो गया। आपको ये फीचर आपके एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर कैसे मिलेगा, तो इसके लिए आपको जाना होगा गूगल प्ले स्टोर पे। यहाँ पे आपको अपना व्हाट्सअप सर्च करना होगा, यहाँ पे आपको सबसे लेटेस्ट अपडेट में अपने व्हाट्सअप को अपडेट कर लेना होगा। लेकिन एक चीज़ का ध्यान देना कि आपके पास अगर बीटा वर्जन है तो ही आपको अभी ये फीचर मिलेगा, नहीं तो आपको कम से कम पंद्रह दिन का वेट करना होगा, तब जाकर आपके व्हाट्सएप के अंदर ये चैट लॉक का फीचर मिलेगा। लेकिन जैसे ही फीचर आएगा आपको सबसे पहले आपको इसी चैनल पे सीखें ऑल इन हिंदी चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को ऑन नहीं किया है तो जल्दी से उसे भी ऑन कर लेना।